दोस्तों, इस वीडियो में मैं आज फिर एक बुक लेके आया हूँ। आपको पता है, मैं बुक बहुत सारी पढ़ता हूँ। इस टाइम कम से कम मेरे पास 15 ऐसी बुक्स हैं जिनको मैंने अभी तक टच नहीं किया। उनका हर दिन कुछ ना कुछ पढ़ूँगा और आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कम से कम उनमें से 30-40 वीडियो तो मैं लेके आने वाला हूँ। तो आज जो बुक लेके लेके आया हूँ वो you know इतना ज़्यादा नोन तो नहीं है, but that book is really very good, at least for those who are of middle income group, lower middle income group या लोअर इनकम ग्रुप, उनके लिए ये बहुत हेल्प करेगी, क्योंकि मैं पर्सनली इससे रिलेट करता हूँ। अगर आपके पास बहुत ज़्यादा पैसे हैं, स्टिल आपकी अगर सेविंग हैबिट बेटर है तो आप हमेशा फाइनेंशियल फ्रीडम को एंजॉय करते हैं। तो ये बुक कुछ उसी तरह से आपको हेल्प करने वाली है। तो बुक का नाम रिवील कर देता हूँ, 397 ways to save money. ये बुक है 397 ways to save money, spend smarter and live well on less. कम पैसे में आप कैसे अच्छे से अपनी ज़िंदगी बिताइए, उसके ऊपर ये बुक है। बेसिकली ये चार पार्ट में बुक को बांटा गया है और चार पार्ट में उन्होंने, जो राइटर हैं, लेडी हैं, इन्होंने बहुत अच्छी बातें बोली और मुझे लगता है पर्सनली एक्सपीरियंस करके बोला है, क्योंकि बुक में जो लिखा गया है वो बिना एक्सपीरियंस किए आप लिख ही नहीं सकते। तो इस बुक को काफ़ी टेस्ट के साथ, एक्सपीरियंस के साथ लिखा गया। पार्ट फोर पार्ट्स हैं इसमें, part one, part two, part three and part four. Part one में रेंटिंग को कवर किया गया, रेंटिंग से कैसे आप पैसे बचत कर सकते हैं, हाउस ओनरशिप करना चाहिए नहीं करना चाहिए, फाइनेंशियल चॉइसेस आपकी क्या होनी चाहिए, शॉपिंग से कैसे आप बचत कर सकते हैं, हो पार्ट टू में आ जाइए, होम मेंटेनेंस से आप कैसे बचत कर सकते हैं, एनर्जी कैसे बचाएँ, एनर्जी मतलब जनरली लाइट, बिजली, पानी, इन सब, एनर्जी क्लीनिंग से कैसे पैसे बचा सकते हैं। पार्ट थ्री में kitchen, living room, dining room, bedroom, kids bedroom and beyond, bathroom, laundry room, garage, outside your room, यहाँ से आप कैसे पैसे बचा सकते हैं। और पार्ट फोर में ways to save your next family vacation, वहाँ पे कैसे पैसे बचाएँ, ways to save on your pets, अगर आपके पास पेट्स हैं तो उससे कैसे पैसे बचाएँ, easy healthy and family dinner, month by month maintenance, checklist, hardware store, shopping list and then उन्होंने बोला अब स्टार्ट कर दो। तो यानी उन्होंने लाइफ के हर पहलू को टच किया है, कैसे उन्होंने पहलू को कैसे एक एक रुपया बचाया जाए, कहाँ कहाँ से हम पैसे सेव करें। इन्होंने काफ़ी कुछ कॉन्सेप्ट दिया है कि रेंटिंग में कब रहना चाहिए, क्यों रहना चाहिए विद एग्जाम्पल, कब अपना हाउस परचेज करना चाहिए, क्यों परचेज करना चाहिए विद एग्जाम्पल, कैसे आप छोटी-छोटी अपनी आदतों से पैसे बचा सकते हैं, कैसे आप you know second hand या यूज्ड कार खरीदें, कैसे आप you know refurbished laptop and वगैरह चीज़ें ले सकते हैं, कैसे आप अपनी एनर्जी को बचाएं, कैसे आप क्लीनिंग्स में पैसे बचाएं, कैसे आप छोटी-छोटे अमाउंट जैसे एक रुपया भी अगर आप बचाते हैं पर डे तो वो कैसे पूरे महीने का, पूरे साल भर में कितना पैसा आपको काउंट करता है, कैसे इन्होंने बोला अपने लैंडलॉर्ड से जब रेंट इंक्रीज करने के बाद आता है तो थोड़ा सा रीनेगोशिएट करके, मान लीजिए आपने फाइव हंड्रेड रूपी उन्होंने डॉलर में बताया है, थोड़ा और कम बताया है तो मैं रूपी में बढ़ा के बोल रहा हूँ, फाइव हंड्रेड रूपी भी आपने बचा लिया तो बारह महीने में यानी एक साल में आप सिक्स थाउजेंड रूपी बचा सकते हो। कैसे आप किसी चीज़ में, मैं कोई चीज़ खुद खरीदते हो, उसका इंश्योरेंस और उसकी गाड़ी की बात कर रहा हूँ मैं, उसकी जगह पे कुछ और अगर लेके कैसे पैसे बचा सकते हो। सस्ती गाड़ी लेने का मतलब केवल उस टाइम के पेमेंट को कम नहीं करना होता, उसके इंश्योरेंस के खर्चे को कम करना होता है, उसके मेंटेनेंस के खर्चे को कम करना होता है, एंड ऑफकोर्स उसका जो फ्यूल एफिशिएंसी है उसको कम करना होता है। तो इसके बारे में बहुत डिटेल और बहुत बढ़िया बात की गई है। इस बुक के बारे में मैं पॉइंट वाइज डिस्कशन बहुत डिटेल में और लेके आऊँगा, क्योंकि इस एक ही में बनाता हूँ तो बड़ा हो जाता है। मैं, मेरा पर्पस होता है पहले छोटा सा वीडियो दे के आपका इंटरेस्ट क्रिएट करूँ और बताऊँ कैसे कैसे छोटी-छोटी चीज़ें, छोटी-छोटी स्टडी, छोटा-छोटा ये वीडियोस जो इन्फॉर्मेशन एंड नॉलेज बेस्ड है, आपकी लाइफ में कैसे चेंज ला सकता है। So it was very small video, इसके बारे में बहुत जल्दी डिटेल वीडियो लाऊंगा। तब तक thank you, bye bye, take care.